दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Jagat Gyan यूट्यूब चैनल में। Parrot OS किस काम आता है और इसे इंस्टॉल कैसे करते हैं, इसी के बारे में हम आज बात करेंगे। सबसे पहले बता दूं, ये ओएस लाइनक्स परिवार का ही ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर इथिकल हैकिंग के लिए, नेटवर्क हैकिंग के लिए, साइबर सिक्योरिटी के लिए किया जाता है। कुल मिला के कहूँ, अगर आप साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट या हैकर बनना चाहते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। और बात कर लेते हैं इसकी रिक्वायरमेंट की, तो इसकी रिक्वायरमेंट बहुत ही कम है। अगर आपके पास सन 2010 वाला कंप्यूटर है तो भी ये उसमें आराम से चलेगा, और अगर आज के ज़माने का कंप्यूटर है तो तो बिल्कुल दौड़ के चलेगा। बात रही इसके इंटरफेस की, ये चलाने में कैसा है, तो चलाने में ठीक ही ठाक है। आपको विंडोज़ से तो थोड़ा कठिन ही लगेगा, लेकिन आ, काम हो जाएगा आपका। यहाँ पे आपको डेली यूजेज की कई सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि आपको यहाँ पे लिब्रे ऑफिस इंस्टॉल मिल जाएगा, ये बिल्कुल आपके माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की ही तरह ही काम करता है। टॉर ब्राउज़र मिल जाएगा। टॉर ब्राउज़र के आप बारे में आपने सुना होगा कि खुफिया काम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और वीएलसी प्लेयर आपको पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ मिल जाएगा, यानी कि आप चला सकते हैं। आप थोड़ा बहुत कोशिश करेंगे तो आप विंडोज़ को छोड़ के इसे चलाने लग जाएंगे। अब अगर आप मेरे से पूछो कि भैया मैं लाइनक्स पहली बार चलाने वाला हूँ, क्या मुझे इसे चलाना चाहिए या नहीं चलाना चाहिए, तो देखो, अगर आप शौक के लिए चलाना चाहते हो तो इंस्टॉल करके देख लो, क्या जाता है, बात को हटा देना। लेकिन अगर आप लाइनक्स सीखना ही चाहते हो तो मैं आपको मना करूंगा कि इसे आप रहने दीजिए। इसकी जगह पे आप पहले उबंटू इंस्टॉल कीजिए अपने कंप्यूटर में। उबंटू के लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है। उबंटू बहुत ही आसान है, आप लाइनक्स की बेसिक बेसिक वहाँ से सीख के आइए, फिर इसे ट्राई कीजिएगा। चलिए, मुझे लग रहा है बातें मतलब भर की हो चुकी हैं, अब इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल करने से पहले हमें इसे डाउनलोड करना पड़ेगा। और देखिए, ये हम काम Windows 7 पे कर रहे हैं, लेकिन अगर आपका Windows 8 या Windows 10 है तो तरीका उस पर बिल्कुल सेम ही रहेगा। तो अभी हम डाउनलोड पेज पे आ गए हैं। यहाँ पे डाउनलोड के लिए आपको तीन वर्जन देखने को मिलेंगे। सबसे पहला है होम एडिशन वाला, हम इसी को डाउनलोड करेंगे, ये आसान भी रहेगा और इसमें लगभग आपको बेसिक बेसिक हर एक चीज़ें मिल जाएंगी। उसके बाद और एडवांस में जाना है तो आपको सिक्योरिटी एडिशन वाला वर्जन मिल जाएगा, लेकिन मैं आपको यह अभी रिकमेंड नहीं करूंगा अगर आप नए हैं इस मामले में तो। उसके बाद है ये क्लाउड एप्लीकेशन वाला, इसकी ज़रूरत हमें नहीं है। अभी डाउनलोड होम एडिशन पे क्लिक किया, पेज एक बार आपका दोबारा से रिफ्रेश होगा, फिर से आपके सामने डाउनलोड के लिए दो तीन वर्जन आएंगे। आपको बता दूं, इसमें फ़र्क सिर्फ इतना है कि इनका जो है हुलिया चेंज हो जाएगा, थीम वगैरह की बात कर सकते हैं, और थोड़े बहुत टूल वगैरह चेंज हो जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से इसमें चुन सकते हैं, लेकिन मेरे लिए तो सबसे बढ़िया है और मैं आपको भी सलाह दूंगा कि आप एक्स एफ सी वाला ही डाउनलोड कीजिए। और डाउनलोड के लिए भी आपको यहाँ पे फिर से दो ऑप्शन मिलेंगे, गेट टोरेंट का और सर्वर वाला। सर्वर वाले पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट डाउनलोड हो जाएगा, टोरेंट वाले टोरेंट पे जा सकते हैं। कंप्लीट होने के बाद एक आईएसओ फाइल आ जाएगी आपके सामने। अब इस फाइल को आपको पेन ड्राइव के अंदर बूट करवाना है, जिसके जरिए हम आगे की इंस्टॉलेशन करेंगे। और पेन ड्राइव में कैसे बूट करवाते हैं इसके लिए मैंने ये वीडियो बना रखा है, वो आप देख लीजिएगा। अभी ये ऑपरेटिंग सिस्टम आपके कंप्यूटर में किस जगह पर इंस्टॉल होगा वो जगह आपको पहले से ही सिलेक्ट करके चलनी पड़ेगी। जैसे कि मेरे कंप्यूटर में अभी तीन पार्टीशन है। अगर मैं इंस्टॉलेशन के समय सी ड्राइव को जो यानी कि जो साठ जी बी की है उसको सिलेक्ट करके इंस्टॉल करूंगा तो मेरे कंप्यूटर में Parrot OS तो इंस्टॉल हो जाएगा, लेकिन मेरी विंडोज़ उड़ जाएगी और बाकी के जो दो पार्टीशन है उसमें डाटा वैसा का वैसा रखा रह जाएगा, बस मेरा विंडोज़ का नुकसान होगा। लेकिन अगर अब मैं चाहता हूँ कि भैया मेरी विंडोज़ भी रहे और मेरा कंप्यूटर में Parrot OS भी रहे, यानी कि Dual Boot हो जाए, तो इसके लिए कोई एक अलग पार्टीशन सेलेक्ट कर लीजिएगा जिसमें कोई डाटा वगैरह ना हो। एग्जाम्पल के लिए मैं ये जो एक सौ पंचानवे जी बी वाली डिस्क है, इंस्टॉलेशन के समय मैं इसी को सिलेक्ट करूँगा अपना ये ओ एस इंस्टॉल करने के लिए। बाकी ये जो एफ ड्राइव है दो सौ चौवालीस जी बी की, इसमें मेरा डाटा रखा रह जाएगा और मेरा ये विंडोज़ भी यहाँ का यहाँ रखा रह, रह जाएगा। अगर आप अपने कंप्यूटर में और भी नए पार्टीशन बनाना चाहते हैं या किसी पार्टीशन का साइज़ कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो उनके लिए मैंने ये स्पेशल वीडियो बना रखे हैं, वो आप देख लीजिएगा। अब हमें ज़रूरत है जो हमने पेन ड्राइव को बूटेबल बनाया था उसे कंप्यूटर से बूट करवाना है, इसके लिए भी मैंने वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख लेना। वैसे एक एक दो दो मिनट के प्रोसेस होते तो मैं आपको यहीं पे बता देता, लेकिन वो 10-15 मिनट के अलग प्रोसेस हैं, इसलिए मैंने अलग कर दिया है उसे। फिलहाल बूट स्क्रीन आपकी कुछ इस तरह से दिखेगी पेन ड्राइव से बूट होने के बाद। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, लेकिन आपको सबसे ऊपर वाला लाइव मोड ऑप्शन सेलेक्ट करके एंटर कर देना है। अभी क्या हुआ है, बिना ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करे हुए आपको डेस्कटॉप रेडी मिल गया है। अभी आप इसे ट्राई कर सकते हैं, आप देखिए इसे अच्छा लगा कुछ यूज करके देखिए, समझ आता है तो आगे की प्रक्रिया जारी कर सकते हैं, नहीं समझ आ रहा तो ऐसे ही कर करके काम चलाते रहिएगा, कुछ नहीं होगा। अब मान के चलिए हमें इंस्टॉल करना है, तो इंस्टॉल करने के लिए जो install Parrot है इसके ऊपर डबल क्लिक करिए, कुछ इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। नेक्स्ट करना है यहाँ पे, और कंट्री में हम भारत से हैं तो भारत सेलेक्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट करिए फिर से, यहाँ इंग्लिश इंडिया सेलेक्ट करके नेक्स्ट करना है। अब यहाँ से शुरू होती है मेन कहानी। मैं आपको शुरू में बताना भूल भी गया कि अगर आप इस मामले में नए हैं तो अपने कंप्यूटर का बैकअप ले लीजिएगा, और ये बैकअप के लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं तो आप देख सकते हैं। यहाँ पे हमें करना क्या है कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे कंप्यूटर में किस जगह पे इंस्टॉल होने वाला है वो जगह सेलेक्ट करनी है। अब जैसे कि आप अपने पूरे कंप्यूटर को फॉर्मेट करते हुए इसे इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इरेज डिस्क वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देना है, सब काम ऑटोमेटिक होगा, कुछ नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अभी हमारे कंप्यूटर में Windows 10 भी है और उसके साथ साथ कुछ डाटा भी है, तो हमें दोनों को ही बचा के चलना है, इसलिए हम Manual Partition सेलेक्ट करके नेक्स्ट करेंगे। तो अभी यहाँ पे हमारा जो दूसरे नंबर का पार्टीशन है ये हमारा विंडोज़ वाला पार्टीशन है, हमें Dual Boot करना है तो इसे हम नहीं छेड़ेंगे, अपने वही एक सौ पंचानवे जी बी वाले पार्टीशन पे आ जाएंगे और जिसमें आप करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है और डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद यहाँ पे फ्री स्पेस लिखा हुआ आ जाएगा, क्रिएट पे क्लिक करिए। स्क्रीन थोड़ी गड़बड़ आ रही है, रिसाइज कर लेते हैं इसे। अब फाइल सिस्टम में B T R F S select होना चाहिए। नीचे माउंट पॉइंट है, माउंट पॉइंट में ये स्लैश का निशान सेलेक्ट कर लेना है। फ्लैग में थोड़ा नीचे करेंगे, ये रूट वाले पे चेक मार्क लगा के ओके कर दीजिए। अगर आप अपना विंडोज़ फॉर्मेट करना चाहते हैं तो यही चीज़ आप अपने विंडोज़ वाले पार्टीशन के साथ कर सकते हैं। एक बात का ध्यान दें, ये पार्टीशन का तरीका MBR वाले लोगों के लिए था। अगर आपका कंप्यूटर एफ GPT यानी कि UEFI है तो उसके लिए दूसरा तरीका होगा, जिसका वीडियो मैंने एक अलग से बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है, देख लेना। लगभग हमारा काम हो गया है। सबसे नीचे देखिए मास्टर बूट रिकॉर्ड लिखा हुआ है, यहाँ पे यही वाला ऑप्शन सेलेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट करिए, ओके कर देना है, नाम डाल दीजिएगा अपना। सबसे नीचे देखिए चेक मार्क लगा देंगे और नेक्स्ट करेंगे। पार्टीशन का एक बार आपको ये स्टाइल दिखाया कि इस तरीके से होने जा रही है, आप एक बार दोबारा चेक कर लीजिएगा। फिर मैं अभी नेक्स्ट करता हूँ, सब कुछ कंप्लीट है, इंस्टॉल now. अब आपको कुछ नहीं आराम करना है, इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया जारी हो चुकी है। कंप्लीट होने के बाद ऑल डन लिखा हुआ आएगा। अब डन पे क्लिक करिए। Please remove the installation medium, मतलब आपने अपने कंप्यूटर में जो पेन ड्राइव लगाई थी इंस्टॉलेशन के लिए उसे हटा के एंटर करना है। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि Dual Boot में जब भी आप कंप्यूटर स्टार्ट करेंगे, कंप्यूटर आपसे पूछेगा कि भैया क्या चालू करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन आया हमारे पास कि भैया Parrot OS चालू करना है या Windows 7 चालू करना है। Windows 7 तो चला ही रहे थे अब तक, अब Parrot OS चालू कर या करना है तो इसे सिलेक्ट करके एंटर मारा। अब पासवर्ड के लिए आ रहा है तो पासवर्ड हमने डाला नहीं था इसलिए खाली एंटर मार दिया। बधाई हो, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे आपको काफ़ी चीज़ें देखने को पहले से ही मिल जाएंगी, जैसे कि मल्टीमीडिया में आपको VLC देखने को मिल जाएगा, ऑफिस आपको देखने को मिल जाएगा, लिब्रे ऑफिस की कई सारी चीज़ें डली हुई हैं और भी तमाम सारी चीज़ें हैं। CPU के बारे में आपको यहाँ पे बताया जाएगा कि CPU में क्या प्रोसेस वगैरह चल रही है। मैंने कुछ ट्राई किया, ठीक ही ठाक लगा। अभी हम इसे बंद करते हैं, एक बार चेक करके देखते हैं कि हमारा विंडोज़ चालू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर से चालू किया, वही ऑप्शन आ गए हैं। इस बार हम Windows 7 सेलेक्ट करके एंटर कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा विंडोज़ चालू हो रहा है। बस अब मैं आपसे यहीं पर इजाज़त चाहता हूँ। कैसा लगा ये वीडियो, कोई समस्या है, कोई विचार है, किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। और Discord सर्वर हमारा ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं रोज़ लाइव होता हूँ, तो आप वहाँ पे मेरे से बात कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमें इससे सपोर्ट मिलता है। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने यहाँ तक हमारा साथ दिया। चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।